दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को लेजेंड मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत के क्रिकेट बोर्ड BCCI ने हाल ही में भारत के कोच और कप्तान को बदलकर नया कोच और कप्तान टीम में शामिल किया है। अब सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि राहुल द्रविड़ की जगह महेंद्र सिंह धोनी टीम के नए कोच बनेंगे। दोस्तों, इस बारे में आगे हम आपको पूरी जानकारी देंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, धोनी की जैसा खिलाड़ी पूरे विश्व क्रिकेट में कौन हो सकता है? दोस्तों, 2021 के अंत में विश्व कप के बाद भारत ने अपने टी ट्वेंटी और वनडे के कप्तान में बदलाव किया और टी ट्वेंटी और वनडे के नए कप्तान रोहित शर्मा होंगे और नए कोच भारतीय क्रिकेट टीम के राहुल द्रविड़ बनाए गए हैं। इससे पहले भारत के कोच रवि शास्त्री थे, जिनका कार्यकाल खत्म हुआ। उसके बाद भारतीय टीम के नए कोच राहुल द्रविड़ बनाए गए हैं और राहुल द्रविड़ पहले NCA national cricket association of India के अध्यक्ष थे, जो इस समय भारतीय क्रिकेट के हेड कोच बन चुके हैं और एनसीए के अध्यक्ष इस समय वीवीएस लक्ष्मण हैं। दोस्तों, इसी बीच सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि महेंद्र सिंह धोनी आने वाले समय में राहुल द्रविड़ की जगह कोच पद पर संभालेंगे। महेंद्र सिंह धोनी राहुल द्रविड़ से इसलिए बेहतर हैं क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी इकलौते कप्तान हैं जिन्होंने आईसीसी के तीनों टूर्नामेंट को जिताया है। ऐसा करने वाले वो विश्व के पहले कप्तान हैं। उनकी कप्तानी को देखकर पूरी दुनिया के दिग्गज खिलाड़ी उनके फैन हो जाते हैं और यही सोचते हैं कि ये खिलाड़ी किस प्रकार से दिमाग चलाता है। पूरे विश्व क्रिकेट के ज्यादातर दिग्गज यही सोचते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी का दिमाग किस प्रकार से चलता है, क्योंकि वो एक ऐसे कप्तान हैं जो मैच में एक अलग सा मोड़ लाकर मैच को पूरी तरीके से पलट देते हैं। उनके एक टर्निंग पॉइंट के कारण जीती हुई टीम अपनी बाजी को हार जाती है। भारत के लिए महेंद्र सिंह धोनी ने कुछ समय पहले विश्व कप में मेंटोर की भूमिका निभाई थी, लेकिन उसमें खिलाड़ियों के प्रदर्शन न आने की वजह से वो कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। दोस्तों, BCCI के नियम के तहत कोई भी खिलाड़ी भारतीय क्रिकेट से संन्यास नहीं लेता है जब तक कोई भी खिलाड़ी कोच पद के लिए आवेदन नहीं कर सकता। लेकिन महेंद्र सिंह धोनी इस समय चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान हैं, इसी कारण से वो टीम में कोच की भूमिका अभी नहीं निभा सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, महेंद्र सिंह धोनी ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में सोलह सौ अट्ठारह रन तो वहीं टेस्ट क्रिकेट में चार हजार छह सौ अट्ठाईस रन और वनडे क्रिकेट में दस हजार सात सौ तिहत्तर रन बनाए हैं और साथ ही साथ अभी तक आईपीएल में टोटल एक सौ नब्बे मैचों में चार हजार चार सौ बासठ रन बनाए हैं। महेंद्र सिंह धोनी ने अब तक आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स को चार बार खिताब जिताया है और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारत ने सत्ताईस टेस्ट मैच में जीत हासिल की है तो अट्ठारह में हार का सामना करना पड़ा है। वहीं पंद्रह टेस्ट मामले ड्रॉ हो गए थे। साथ ही साथ एक सौ निन्यानवे वनडे में एक सौ दस जीते हैं तो चौहत्तर मैचों में हार का भी सामना करना पड़ा है। और टी ट्वेंटी क्रिकेट में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारत ने बहत्तर मैचों में इकतालीस मैच में जीत हासिल की है और अट्ठाईस में हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों, आने वाले समय में राहुल द्रविड़ के जगह महेंद्र सिंह धोनी ही भारतीय टीम के कोच बनेंगे। दोस्तों, रवि शास्त्री को लेकर इस बीच बहुत बड़ा बयान सामने आया है। रवि शास्त्री ने कोच पद से हटने के बाद न्यूज एजेंसी से बात करते हुए एक बहुत बड़ा खुलासा किया है। शास्त्री ने टाइम्स ऑफ इंडिया से बातचीत में कहा है कि उन्हें जिस तरीके से हटाया गया था उससे उन्हें दुख हुआ था। उनके अनुसार उन्हें टीम से बाहर करने के बेहतर तरीके हो सकते थे। काफी विवादों के बाद दो हज़ार सत्रह में शास्त्री फिर से भारत के कोच बने। उन्होंने इस पर कहा, जो लोग मुझे बाहर रखना चाहते थे उनके मुंह पर यह करारा तमाचा था। दो हज़ार सत्रह में दूसरी बार भारत के कोच बनने के बाद शास्त्री के कार्यकाल में भारतीय टीम ने टेस्ट और वनडे सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया था, लेकिन इस दौरान टीम इंडिया कोई आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीत पाई। दोस्तों, नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि राहुल द्रविड़ और महेंद्र सिंह धोनी में से बेहतर कोच कौन हो सकता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।